आज हम जानेंगे कि जैन मुनि नग्न क्यों रहते हैं, वे कपड़े क्यों नहीं पहनते। जब कुछ ज़रूरी चीज़ों को अपने पास रख ही रहे हैं तो वस्त्र ही क्यों नहीं रख लेते, वस्त्र रखने से क्या हो जाएगा। तो दिगंबर साधु नग्न रहते हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि उन्हें नग्न रहने में मज़ा आता है या नग्न रहना उनका शौक है। ये साधना का एक अंग है, एक नियम है। जो व्यक्ति शीघ्र मुक्त होना चाहता है वो शरीर से भी अपने ममत्व या मोह को पूरा हटाने के लिए दिगंबरत्व की साधना में लीन हो जाता है। ये उच्च साधना का प्रतीक है कि व्यक्ति मुक्त होने के लिए अपने शरीर को भी दाव पर लगा देता है और ऐसी कड़ी साधना करता है कि शरीर रहे तो लाख का और नहीं रहे तो सवा लाख का। अब जानते हैं कि वस्त्र क्यों नहीं रखते हैं। तो जैसे एक बच्चा जन्म के समय बिल्कुल नग्न होकर पैदा होता है, न उसमें कोई विकार होता है और न ही कुछ छिपाव, जो भी जैसा भी है सबके सामने है। पर जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है, विकार, संकोच, शर्म के कारण वो वस्त्र पहनता है ताकि विकारों को छुपा सके। ये तो हो गई आम लोगों की बात। पर जब कोई इस दिगंबर के पथ को अपनाता है तो वो शरीर की आसक्ति को ही छोड़ देता है, शरीर से ममत्व भाव को ही हटा देता है। जब शरीर पर ही ममत्व नहीं तो वस्त्र किस लिए? शरीर की सार संभाल हम करते ही इसलिए हैं क्योंकि शरीर पर मोह है, उसको हमने अपना मान रखा है। पर जो दिगंबरत्व की साधना के लिए निकलते हैं उनके लिए शरीर की कोई वैल्यू नहीं रह जाती। वे विकार से निर्विकार बनने के लिए निकल पड़ते हैं। न शरीर की सार न संभाल। शरीर उनके लिए इतना मायने रखता ही नहीं कि वे शरीर के विकारों को छुपाने के लिए वस्त्र पहने। दिगंबर साधना का मतलब नग्न रहना नहीं है। नग्न तो भोगी भी होता है, कामी भी होता है, पर दिगंबरत्व के साथ निर्विकार हो जाना ही इस साधना का सार है। दिगंबर साधुओं को तंतुओं से बने वस्त्र की आवश्यकता ही नहीं है। उनके लिए तो दिशाएं ही वस्त्र है। दिशाओं को ही उन्होंने वस्त्र की तरह ओढ़ रखा है, इसलिए उन्हें महसूस ही नहीं होता कि उनको वस्त्र धारण करना चाहिए। ये एक तरह की साधना है जिसमें व्यक्ति अपने आप को परखता है कि उसमें कितना, उसमें कितनी क्षमता है निर्मोही होने की, भले ही वो मोह फिर शरीर से हो, परिवार से हो या वस्तुओं से हो। क्योंकि साधारणतया व्यक्ति सब कुछ त्याग कर देता है पर शरीर पर आसक्ति बच ही जाती है।
दिगंबर मुनि इस आसक्ति को भी चुटकी में छोड़ देते हैं। इसलिए नग्न से भी ज़्यादा महत्वपूर्ण ये है कि वे शरीर के मोह से भी ऊपर उठ चुके हैं। इसलिए ऐसी उच्च साधना करने वाले साधुओं पर प्रश्न उठाने से पहले ये सोचे, क्या आप नग्न रह सकते हैं, नहीं रह सकते हैं। तो सम्मान कीजिए उनका जो इस कठिन पथ को अपना रहे हैं। कीजिए उनकी वंदना और अर्चना जिनमें मुक्ति की ऐसी ललक है। दिगंबर साधना पर आपकी क्या राय है, कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।